Hello everyone, welcome back to my channel to friends साच का हमारा first word है Nowadays Nowadays का मीनिंग होता है आज कल Adorable Adorable का मीनिंग होता है प्यारा Adorable, प्यारा There, there का मीनिंग होता है वहाँ There, वहाँ Where, where का मीनिंग होता है कहाँ Where, कहाँ Early, early का मीनिंग होता है जल्दी Tonight, tonight का मीनिंग होता है आज रात Away, away का मीनिंग होता है दूर After, after का मीनिंग होता है बाद में Before, before का मीनिंग होता है पहले Before, पहले Because, because का मीनिंग होता है क्यों की But, but का मीनिंग होता है लेकिन Behind, behind का मीनिंग होता है पीछे Recently, recently का मीनिंग होता है हाल ही में Recently, हाल ही में. Almost, almost का मीनिंग होता है लगभग. Almost, लगभग. Inside, inside का मीनिंग होता है अंदर. Inside, अंदर. Above, above का मीनिंग होता है उपर. Above, उपर. Everywhere, everywhere का मीनिंग होता है हर जंगा. Everywhere, हर जंगा Deeply, deeply का मीनिंग होता है गहराई से Definitely, definitely का मीनिंग होता है निश्चित रूप से Beside, beside का मतलब होता है बगल में Usually, usually का मीनिंग होता है आम तौर पर Usually, आम तौर पर Hardly, hardly का मतलब होता है मुश्किल से Hardly, मुश्किल से अगला वड है Honestly, honestly का मीनिंग होता है इमानदारी से Rarely, rarely का मीनिंग होता है कभी कभार Together, together का मीनिंग होता है साथ में Together, साथ में Remind, remind का मीनिंग होता है ध्यान दिलाना Suggestion, suggestion का मीनिंग होता है सुझाब देना Purchase, purchase का मीनिंग होता है खरीदना Purchase, खरीदना Inspire, inspire का मीनिंग होता है प्रेरित करना Actually, actually का मीनिंग होता है दरसल Misguide, misguide का मीनिंग होता है बहकाना Skip, skip का मीनिंग होता है छोड़ना Skip, छोड़ना Precious, precious का मीनिंग होता है कीमती Beware, beware का मीनिंग होता है साबधान Compulsory, compulsory का मीनिंग होता है जरूरी Condition, condition का मीनिंग होता है परिस्थिती या हालात, condition परिस्थिती अगला वड़ है According, according का मीनिंग होता है अनुसार According, अनुसार Awake, awake का मीनिंग होता है जागना Awake, जागना Beagle, bigger का मीनिंग होता है भिकारी Beagle, भिकारी Boucher, Bucher का meaning होता है कसाई Carry on, Carry on का meaning होता है जारी रखना Achievement, Achievement का meaning होता है उपलबधी Compromise, Compromise का meaning होता है समझोता Compromise करना, समझोता Avoid, Avoid का meaning होता है टालना तालना, forever, forever का मीनिंग होता है हमेशा, एनीफिंग, का मीनिंग होता है कुछ भी, लास्ट वर्ड है, टार्गेट, टार्गेट का मीनिंग होता है लक्षे, टार्गेट, लक्षे, तो फ्रेंड साथ की वीडियो में बस इतना ही, I hope कि आपने कुछ नया सीखा हो, अगर हां, त सीखने की इंग्लिश क्या होती है, सीखने के लिए इंग्लिश में कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं, इसी तरह की डेली आसानी से इंग्लिश सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, thank you for watching